Hi guys all help and tricks channel पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में आप लोगों को मैं फिर से और एक लोन एप्लीकेशंस का review दूंगा। इस एप्लीकेशंस का नेम है क्रेडिट सर्कल। तो चलिए इस वीडियो के थ्रू लाइव प्रूफ के साथ देख लेते हैं इस एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस और जान लेते हैं कि इस एप्लीकेशंस की तरफ से कितना तक के लोन प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड करता है कि नहीं और एप्लीकेशन real है या fake है। तो गाइस ज़रूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा और गाइस अगर कोई चैनल पे नहीं विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो guys credit circle loan applications को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस टाइप का आ जाता है, maximum loan amount up to two lakh. तो नीचे बोरो मनी का ऑप्शन है, बोरो मनी पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा साइन अप का ऑप्शन। साइन अप करने के बाद आ जाएगा basic information. Basic information fill करने के बाद आ जाएगा identity information. Identity information fill करने के बाद लास्ट में आएगा bank information. Bank information fill करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है, your information has been approve. तो नीचे गेट लोन नाउ का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को लोन अमाउंट और टेन्योर डेट सेलेक्ट करना होगा। तो सपोज आप लोगों ने इस एप्लीकेशन की तरफ से वन लाख लोन ट्वेल्व मंथ के लिए सिलेक्ट किए, ठीक है। और नीचे आप लोगों को एक मेंबर फी देखने को मिल जाएगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फोर रुपीज़। तो गाइस यहाँ पे ये कहा जाता है कि अगर कोई Credit Circle लोन एप्लीकेशंस की तरफ से वन लाख लोन ट्वेल्व मंथ के लिए लेना चाहते हैं तो पहले एक मेंबर फी पे करना होगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फोर रुपीज़। तो गाइस अगर आप लोग Credit Circle लोन एप्लीकेशंस की तरफ से वन लाख लोन पाने के लिए पहले six hundred ninety four rupees member fee pay कर देते हैं तो आगे जाके Credit Circle लोन एप्लीकेशंस की तरफ से आपको लोन भी नहीं मिलेगा और अपने लोन के लिए जो भी अमाउंट मेंबर फी पे किया है वो भी आगे जाके आपको रिफंड नहीं मिलेगा, क्योंकि क्रेडिट सर्कल एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड नहीं करता है, सिर्फ लोगों को लोन देने के नाम पे लोगों से मेंबर फी ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो गाइस क्रेडिट सर्कल एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले मेंबर फी पे ना करें। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं Credit Circle लोन एप्लीकेशंस का review दिखाऊंगा कि इस एप्लीकेशंस के बारे में प्ले स्टोर में क्या review दिया गया है। तो पहला review देख सकते हैं, fraud app collecting member fee then vanished. नीचे और review पे यह कहा गया है कि they don't deserve any star stupid app और लास्ट review पे यह कहा गया है कि fake. तो guys credit circle loan applications के बारे में प्ले स्टोर में जितने सारे review दिया गया है, review देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि क्रेडिट सर्कल एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है। तो गाइस क्रेडिट सर्कल एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले मेंबर फी पे ना करें। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।